हलो गाइस आज इस वीडियो में आपको गूगल लेंज की बारे में पूरा इन्फरमेशन दोंगा कि गूगल लेंज क्या है और इसका इस्तमल कैसा है करते है इसे जानने के लिए पूरा वीडियो देखिए तो मेंट टॉपिक पे आने से पहले अज यूजियल चैनल पे नाए हो तो सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना अब शुरू करते है पहले जानेंगे कि ये गूगल लेंज क्या है गूगल लेंज एक अप्लिकेशन है गूगल की तरफ से जो कुछ फोन की करने के लिए और उसके बारे में पूरा इंफोर्मेशन जाने के लिए इस्तमाल किया जा सकता है ये बहुत ही यूसफुल अप्लिकेशन है जैसे कि मान लोग कि आप कई पर जाते है और उदर कुछ अजीब से वस्तू या कोई भी चीज को देखते है तो आप बिना किस से आपकी फोन की कैमरा से ही पता लगा सकते है कि वो क्या चीज है ये आपको अकरेटली दिखाते है कि वो अबजेट क्या है और उसका यूसर क्या है सभी जानकारी मिल जाएगा इस अप्लिकेशन की मदद से आप कोई भी चीज को आराम से जान सकते है और समझ सकते है गूग से आप items और barcodes को scan कर सकते हैं और इसके side में dining icon देखने को मिलेगा इससे आप foot को identify कर सकते हो और left side में text icon है इससे text को search और translate कर सकते हो इसके side में भी translate option है इससे आप कोई भी बाशा को अपने बाशा में convert करके देख सकते है जैसे मान लो कि आपके सामने एक गदा होगा पर आपको लगेगा कि वो गोडा है इस time पे आप Google Lens की मदद से find out कर सकते हैं कि वो गदा नहीं गोडा है और इससे पता चलता है कि आपको चश्मे की ज़रुरत है इसमें आप सिर्फ living and non-living objects को ही नहीं बलकि आप इसमें words या paragraph को किसी भी language में translate करके देख सकते हैं मान लो कि आप चाइना ट्रिप के लिए गए है पर current situation में तो आप जाने वाले नहीं हैं इसलिए imagine करो की गए हुए है अब उदा सब चाइनिस में होगा आपको हिंदी, English चोड़ के दूसरा language read करने को नहीं पता होगा इस टाइम पे आप Google Lens की मदद से कोई भी बाशा को translate करके समझ सकते हैं और Google Lens की तुरू आप shopping भी कर सकते हैं इससे करने के लिए आप कौन साच चीज को करिदना चाहते है उस पर Google Lens से photo click करना है तो नीचे आपको similar objects दिखाता है जैसे कि आप कुछ gift item या decorative item पर Google Lens का इस्तमल करते हैं तो वो उस object के साथ तोड़ा बहुत similarity रहने वाली objects को दिखाता है जैसे उस object का color size change करके दिखाता है इससे आपको shopping करने के लिए ज्यादा option मिलेगा आपको books पढ़ने की shock है तो आप Google Lens की मदद से अच्चे books को डून सकते हो इससे करने के लिए Google Lens की application open करोगे तो उदर text option दिखेगा उस पर click करके आपको कौन सो book चक करना है उस पर point करके tap करोगे तो उदर आपको copy text, search और translate option देखने को मिलेगा आप search पर click करोगे तो उदर book की summary और अच्चा है की नहीं है वो सब detail में देख सकते है इसे चोड़ कर Google Lens में आप कोई भी food या dish के नाम और उसके बारे में details जान सकते है ये बाकी process की तरह ही simple है इसे आप तब इस्तमल कर सकते है जब आप किसी के गर जाते है और उदर आपको काने के लिए कुछ देते है पर आपको मालूम नहीं होगा कि वो क्या item है अब आपका phone निकलो, Google Lens ओपन करो और dish का photo ले लो अब आपको उस dish की बारे में पूरा जानकारी मिलेगा उसका नाम, recipe, सब कुछ चाहे तो गर वापसा के try कर लेना Google Lens काफी useful application है इसकी मदद से हम कुद कोई भी वस्तु या प्राणी को identify कर सकते है और उसके बारे में पूरा जानकारी पा सकते है तो यह थी दोस्तों Google Lens की बारे में कुछ information आपको यह वीडियो पसंद आये तो आप वीडियो को like करो, share करो और subscribe कर दो यार